दोस्तों, आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे boron
20% के बारे में।
boron को कब फसलों में यूज करना चाहिए, कौन सी अवस्था में यूज करना चाहिए। अक्सर किसान या तो लेट यूज करते हैं या फिर जल्दी यूज करते हैं, और इसके साथ में क्या मिला करके परफेक्ट इसकी डोज कैसे तैयार करनी चाहिए, स्प्रे करना चाहिए या पानी के साथ में आप कैसे चला सकते हैं, कंप्लीट जानकारी कवर करूंगी। अगर आप सब्जी वर्गीय फसलें करते हैं या बागवानी करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनीता सिंह, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Indian organic journey. दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि हमारे सारे लेटेस्ट अपडेट आप तक फटाफट पहुंचते रहें।
तो मेरे पास जो ये boron है, boron 20% है, कोरोमंडल कंपनी का है, प्योर एंड वाटर सोलेबल है। आप किसी भी कंपनी का यूज कर सकते हैं, बहुत सारी कंपनियों के boron 20% आते हैं, सभी के सेम और अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। अब बात करें दोस्तों कि फसलों में boron को क्यों यूज करना चाहिए, क्या-क्या इसके फ़ायदे हैं, क्या-क्या इसके benefits हैं और क्या-क्या इसके कार्य होते हैं। सूक्ष्म पोषक तत्वों में मुख्य पोषक तत्व होता है boron. boron की वजह से पौधे की वेजिटेटिव ग्रोथ और रिप्रोडक्टिव ग्रोथ दोनों पे ही असर पड़ता है, दोनों के लिए ही बहुत ही आवश्यक होता है। कोशिका विभाजन यानी कि सेल डिवीजन के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। पौधे में पोषक तत्वों का वितरण यानी ट्रांसपोर्टेशन, पूरे पौधे में पोषक तत्व समान रूप से फैले और पूरे पौधे का अच्छा से विकास हो, उसके लिए है कि पूरे पौधे में पोषक तत्व सही रूप से ट्रांसपोर्ट हो, उसका काम करता है boron. अधिक मात्रा में फ्लावर्स आएंगे, फ्लावर ड्रॉप की समस्या नहीं होती है इसकी वजह से। फल फूलों के अच्छे विकास के लिए और अधिक आने के लिए boron बहुत ही ज़रूरी पोषक तत्व होता है। फल फटने की अभी समस्या आ रही है, जैसे खरबूजे में है या फिर टमाटर में भी फल क्रैक हो जाते हैं, फट जाते हैं, तो वो boron की डिफिशियंसी होती है, boron की वजह से भी ये समस्या आ सकती है। इसलिए boron के बहुत सारे काम होते हैं।
अधिक होगा।
सूक्ष्म पोषक तत्व है लेकिन बहुत ही ज़रूरी पोषक तत्व होता है। अब प्राइस की बात करें तो ये 500 ग्राम के पैकेट पे एमआरपी है एक सौ पाँच रुपये और लगभग नब्बे से सौ रुपये की समथिंग मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। बहुत सारी कंपनियों के boron आते हैं। अब सबसे इम्पोर्टेंट कि दोस्तों जो सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है कि boron को कब यूज करना चाहिए, और अक्सर लेट यूज करने से फसल, जैसे मैंने बताया कि फ्रूट ड्रॉप की समस्या आती है, फल क्रैक होने लग जाते हैं, तो वो boron की डिफिशियंसी होती है। इसलिए सबसे अच्छा तरीका है कि जैसे ही फ्लावर्स आने लग जाएं, फ्लावर्स आने लग जाए उस टाइम से लेकर के फ्रूट की साइज छोटी छोटी सी हो यानी फ्रूट बनने लग जाए, उस बीच में आप कभी भी boron को ज़रूर यूज करें। अगर आपकी फसलों में ज़्यादा डिफिशियंसी होती है तो 15 दिन के गैप से 2 बार यूज कर लें, नहीं तो मिनिमम एक बार हर फसल में आपको ज़रूर यूज करना चाहिए।
अगर आपके फ्रूट क्रैकिंग की समस्या आ रही है, फटने की समस्या आ रही है, उस टाइम भी आप तुरंत यूज करें तो आपकी फसलें बिल्कुल स्वस्थ होंगी। जो नेक्स्ट फ्रूट बनेंगे, नेक्स्ट फ्रूट सेट होंगे, वो बिल्कुल प्रॉपर होंगे और अच्छी साइज बनेगी, फटने की समस्या नहीं आएगी। अब दोस्तों फसलों की बात करें कि boron को कौन-कौन सी फसलों में यूज कर सकते हैं, तो जितनी भी प्रकार की सब्जी वर्गीय फसलें हैं, जैसे कि टमाटर है, टमाटर में फल फटने की समस्या बहुत ज़्यादा आती है, उसके साथ ही सभी प्रकार की सब्जी वर्गीय फसलों में यूज कर सकते हैं, बागवानी में यूज कर सकते हैं, तरबूज खरबूज में, रबी खरीफ की फसलों में, गन्ना धान में ज़रूर यूज करने चाहिए। गन्ने और धान में बहुत ज़्यादा डिफिशियंसी आती है दोस्तों, यानी कि ऑलमोस्ट हमारी सभी प्रकार की फसलों में boron का यूज किया जाता है और करना चाहिए। परफेक्ट डोज क्या होनी चाहिए boron की? दोस्तों आप boron को बेस्ट रिजल्ट रहेगा कि फ्लोरिंग स्टेज में आप ड्रिप से चलाएं इसको। ड्रिप से बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है और डोज अगर कम ज़्यादा भी हो जाती है तो भी इसके अच्छे ही रिजल्ट देखने को मिलते हैं। boron एक एकड़ के लिए आप एक के जी boron को ड्रिप से या पानी के साथ में आप चला सकते हैं। और अगर आप स्प्रे करना चाह रहे हैं तो एक से डेढ़ ग्राम पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार करके फसलों में स्प्रे कर सकते हैं। बेस्ट रिजल्ट रहेगा कि आप इसको पानी के साथ में ही चलाएं। अगर आप ड्रिप से खेती कर रहे हैं, सब्जी वर्गीय फसलें हैं, तो आप ड्रिप से ही चलाएं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। boron के कॉम्बिनेशन की बात करें तो boron का सबसे बेस्ट और सबसे अच्छे रिजल्ट के लिए कॉम्बिनेशन है। अगर आप सब्जी वर्गीय फसलें करते हैं या जिस भी फसल में कैल्शियम नाइट्रेट आप यूज करते हैं तो सबसे अच्छा रिजल्ट रहेगा कि आप कैल्शियम नाइट्रेट के साथ में boron चलाएं। बागवानी फसलों में आप यूज करते हैं, जैसे अनार के प्लांट्स हैं या मौसम्बी वगैरह हैं, तो उनमें आप जब भी प्लानोफिक्स का स्प्रे करते हैं तो प्लानोफिक्स के साथ में भी आप यूज कर सकते हैं। और अगर फसलों में आप इनका यूज नहीं करें तो केवल boron का भी यूज कर सकते हैं, अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है।
जानकारी अच्छी लगी वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा किसान दोस्तों तक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।